लाइव कुलकाता के अपडेटेट न्यूस के लिए सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन के लिए बेल बटन दबाएं एक बार फिर से भारी बारिश ने देश के कई राज्यों में उत्पात मचा दिया है महराष्ट, केरिल, करनाटक, तामिलनाडू समेथ कई राज्यों में बारिश और बार से हाहा कार मचा हुआ है पिछले तीन दिनों में सौ से जादा लोगों की जान जा चुकी है अकेले केरिल में 40 से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है सभी राजियों में रेस्क्य ओप्रेशन जारी है आज ग्रे मंत्री अमित शावी करनाटक के बेला गावी में बाल प्रभावित शिक्त्रों का दौरा करेंगे केरल पर पुदरत का कहर बढ़सा है भारी बारिश की बज़ा से एरना कुलम त्रिशूर पठांट पा मलपकूरम जिले बुरी तरह से प्रभावित है बारिश के कारण कई घरों में पानी भर गया और डैनिक जीवन प्रभावित हुआ मौसम विभाग ने केरल की इडुकी, मलपकूरम, कोजी कोड में बारिश का रेड अलर्ट जब की त्रिशूल, पलककर, वाइनार, कन्नूर जैसे जगों पर ओरेंज अलर्ट जारी किया है दक्षिन पश्चिम दिशा की ओर से 40-50 किलोमिटर प्रती घंटी की रफ्तार से हवाई चलने के आसार हैं इसके कारण मच्टवारों को सम्मुदर में नहीं जाने की सला दी गई है रेस्की ओपरेशन में यहां 20 NDRF की टीमें, 10 आर्मी टीमें, 5 नेवी टीमें और 2 SDRF की में रेस्की ओपरेशन के लिए तैनाथ हैं तो वहीं महराश्ट में अब तक 2 लाग से अधिक लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुचाया गया है करनाटक और महराश्ट में लगातार हो रही मुस्लाधार बारिश के कारण सडक और रेल संपर के प्रभाविक हुआ है कई ट्रेनों को भी रद्द कर दिया दिया तामिलनाडों में भी भारी बारिश से नुकसान हुआ है यहां भी 5 लोगों की मौती है सेना नेवी और एर फोर्स की जवान राहत कारे में लगे हुए है